हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है dr sumit gujare, मैं ओरल एंड डेंटल सर्जन हूँ। मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज का जो वीडियो है वो मसूड़ों से जो रिलेटेड जो प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे कि मसूड़ों में ब्लड आना, मसूड़ों में सूजन आ जाना या मसूड़ों में दर्द होना, इसके लिए मैं आपको आज घरेलू उपाय बताऊंगा और उसके साथ में मैं आपको ये ट्रीटमेंट भी बताऊंगा कि जब आप डॉक्टर के पास में जाएंगे तो वो आपको क्या ट्रीटमेंट सजेस्ट कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और लाइक, क्योंकि मैं इसी तरीके की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। तो घरेलू उपाय बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ ये बताना चाहता हूँ कि मसूड़ों में अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो इसका मतलब ये है कि आपके मसूड़ों में इन्फेक्शन है और जो भी ट्रीटमेंट आपको दिया जाता है वो मसूड़ों से इन्फेक्शन को दूर करने के लिए दिया जाता है, जिससे कि आपके मसूड़े स्वस्थ हो सकें। ठीक है, तो जब आप इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं या आपको ये जब प्रॉब्लम हो रही है तो आपको एक चीज़ का बहुत विशेष ध्यान देना है कि आपको गर्म चीज़ें नहीं खानी है, ठीक है ना। थोड़ी सी कोई भी जो भी चीज़ आप खाते हैं तो उनको थोड़ा सा ठंडा करके खाएं और आपको शुगरी फूड नहीं खाना है। थोड़ा सा मतलब जो जिसमें शुगर की मात्रा हो, मीठा फूड हो, चिपचिपा फूड हो, वो आपको नहीं खाना है, ठीक है ना। अब आपको क्या खाना है, आपको विटामिन सी से भरे फलों को खाना है, जैसे कि नींबू हो गया, संतरे हो गया, या जो खट्टे फल होते हैं उनको आपको खाना है, क्योंकि इनमें विटामिन सी होता है जो कि हमारे इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और इन्फेक्शन को लड़ने में मदद करता है। ठीक है, चलिए मैं अब आपको पहली रेमेडी बताता हूँ, ऑयल पुलिंग। ठीक है, ऑयल पुलिंग का मतलब हम उसको हिंदी में हम ये बोल सकते हैं कि जो तेल होता है, जो ऑयल होता है, उससे कुल्ला करना। क्यों? ये ये क्या करता है आपके इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी बैक्टीरियल एक्टिविटी होती है, जिससे कि आपके मसूड़ों को ठीक करने में बहुत मदद करती है। इसमें जो ऑयल हम यूज़ करते हैं वो नारियल का तेल ले सकते हैं आप, बादाम का तेल ले सकते हैं या ऑलिव ऑयल ले सकते हैं। इसको आपको करना कैसे है वो मैं आपको बता देता हूँ। दो चम्मच आपको इनमें से जो भी तेल आपको लग रहा है वो आप ले लीजिए, उसको अच्छे से मुंह में करीबन थर्टी सेकेंड तक घुमाइए और फिर उसके बाद में थूक दीजिए। चलिए इसके बाद अगले उपाय के बारे में जान लेते हैं। आपको क्या करना है कि सेंधा नमक लेना है, सेंधा नमक को अच्छे से पीस लेना है, ठीक है, और पीसने के बाद में आपको उसको सरसों के तेल में मिक्स कर लेना है, ठीक है ना। सरसों के तेल को आप थोड़ा सा हल्का सा गर्म कर लेंगे। अब मैं सेंधा नमक आपको क्यों बोल रहा हूँ, देखिए सेंधा नमक में क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे मिनरल होते हैं जो कि आपके मसूड़ों की सूजन को कम करने में बहुत हेल्प करते हैं, ठीक है ना। और तो इसको क्या करना है आपको, इसको इसका पेस्ट बना लेना है आपको, और पेस्ट बनाने के बाद में आपको हल्का हल्का मसूड़ों पे मालिश करना है और उसको करीबन दस मिनट से पंद्रह मिनट के आसपास आप इसको छोड़ दीजिए। फिर उसके बाद कुनकुने पानी में नमक डाल के आप कुल्ला करके उसको साफ कर लीजिए, ठीक है।
अगली रेमेडी मैं आपको बताता हूँ। अगेन आपको सरसों का तेल लेना है, लेकिन इस बार इसमें आपको हल्दी मिलाना है। देखिए हल्दी जो होती है ये इसमें एंटीबैक्टीरियल एंटीसेप्टिक होती है ये, ठीक है ना, जो कि आपके मसूड़े के इन्फेक्शन को कम करने में बहुत मदद करती है। तो अगेन इसका आपको पेस्ट बना लेना है और फिर आपको इसको मसूड़ों पे मालिश करना है और इसको भी आपको करीबन 10 मिनट के आसपास आप इसको छोड़ दीजिए और फिर उसके बाद में आप इसको वॉश कर लीजिए, ठीक है ना। इसको भी आप दिन में दो बार कीजिए। देखिए मैं आपको जो भी रेमेडी बता रहा हूँ इसको आपको एटलीस्ट सेवन डेज़ तक करनी है, ठीक है। चलिए मैं अब आपको एक घरेलू माउथ वॉश बनाना बताता हूँ। जैसे कि आपने सुना होगा कि मार्केट में बहुत सारे माउथ वॉश अवेलेबल होते हैं मसूड़ों में अगर प्रॉब्लम होती है तो उसको कुल्ला करने के लिए। तो मैं आज आपको घरेलू माउथ वॉश बनाना बताता हूँ। आपको क्या करना है कि पानी को दो कप पानी लीजिए या एक कप पानी लीजिए, आप उसको अच्छे से उबाल लीजिए। उबालने के बाद में आप उसमें लौंग डाल लीजिए और उसमें हल्दी डाल लीजिए और सेंधा नमक डाल लीजिए और इसको अच्छे से उबलने दीजिए। उबलने के बाद में आप इसको ठंडा कर लीजिए और आप चाहें तो इसको एक बॉटल में भर भर सकते हैं आप इसको, और इसको दो से तीन दिन तक आप इसको यूज़ करते हैं। तो दिन में आपको दो से तीन बार यूज़ करना है। आप इसको यूज़ कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको क्या करना है कि आठ से दस एम एल लिक्विड लेना है, माउथ वॉश का लेना है आपने जो घर में बनाया है, और इसको थर्टी सेकेंड तक मुंह में अच्छे से घुमाना है और घुमाने के बाद फिर उसको आपको थूक देना है, ठीक है। इसके बाद में आपको नॉर्मल पानी से कुल्ला नहीं करना है, करीबन आधे घंटे तक आप इसको मुंह में लगा रहने दीजिए। फिर उसके बाद आप चाहें तो इसको नॉर्मल पानी से आप इसको धो सकते हैं, ठीक है। ये जो माउथ वॉश होता है इसमें आपकी दोनों प्रॉपर्टी होती हैं। इसमें जैसे कि हल्दी हो गया और लौंग हो गया, ये आपके मुंह के इन्फेक्शन को कम करने में मदद करेगा, और जैसे कि मैंने आपको बताया जो सेंधा नमक होता है वो आपके मसूड़े की सूजन को कम करने में मदद करेगा। अगर आप इसको यूज़ करते हैं तो एटलीस्ट आपको सेवन डेज़ तक आपको इसको यूज़ करना पड़ेगा, जिससे कि आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। चलिए अगली रेमेडी की बात कर लेते हैं। देखिए क्या होता है कि मार्केट में एक हाइड्रोजन पेरोक्साइड करके एक लिक्विड मिलता है, बहुत ईजिली अवेलेबल हो जाता है, बहुत महंगा नहीं होता है, पंद्रह बीस रुपए की बॉटल आती है। आप उसको ले लीजिए, उसमें दो दो टेबल स्पून आप उसको एक कप में लेके मिला लीजिए और उसमें उतना ही आप पानी मिला लीजिए और उसके भी आप दिन में दो से तीन बार कुल्ले कीजिए। ये भी आपके मसूड़ों की सूजन और मसूड़ों में जो दर्द हो रहा है आपको और जो उसमें जो ब्लड आने की जो समस्या हो रही है उसको बहुत हद तक ये बिल्कुल ये कम कर देता है, क्योंकि इसमें भी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। चलिए ये तो मैंने आपको होम रेमेडीज़ बता दी जो आप अपने घर पे कर सकते हैं। इसके साथ में मैं आपको कुछ मेडिसिन पार्ट में मैं आपको कुछ दवाइयों के नाम या कुछ माउथ वॉश के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ जो आप मेडिकल स्टोर से लेके भी आप उनको बहुत ईजिली यूज़ कर सकते हैं, उनका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ठीक है। तो उसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ।
देखिए, एक गम पेंट आता है, जो गम पेंट जैसे कि मैंने आपको होम रेमेडी में मालिश करने के लिए बताया था, वैसे ही मेडिकल स्टोर पे आप जाएंगे तो एक गम पेंट आता है। ये गम पेंट को भी हम मसूड़ों में जो सूजन आ जाती है, मसूड़ों में जो दर्द होता है या मसूड़ों से जो ब्लड आ रहा है, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी हम गम पेंट का यूज़ कर सकते हैं। ये जो गम पेंट होते हैं, ये आ, मैं आपको दो गम पेंट के नाम बता देता हूँ। एक होता है एस्ट्री गम और दूसरा है स्टोलिन। आपको क्या करना है कि ये जो गम पेंट होता है इसको आपको उंगली पे लेना है और इसको हल्की हल्की आपको मालिश करना है पूरे मसूड़ों की, और इसको करीबन थर्टी मिनट तक आपको छोड़ देना है। फिर उसके बाद में आप कुल्ला कर सकते हैं। ये गम पेंट भी बहुत रिलीफ देता है। ठीक है, मैं आपको एक माउथ वॉश बता देता हूँ। माउथ वॉश में आप हेक्सिडिन माउथ वॉश यूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं अब आपको ये जानकारी दे देता हूँ कि जब आप डॉक्टर के पास में जाएंगे तो वो आपको क्या ट्रीटमेंट सजेस्ट कर सकते हैं। देखिए, जब आप डॉक्टर के पास में आप जाएंगे तो वो सबसे पहले आपका अच्छे से चेकअप करेंगे। चेकअप करने के बाद में अगर उनको लगता है तो हो सकता है कि वो आपको एक ओपीजी करके एक एक्सरे सजेस्ट करें। ये ओपीजी एक्सरे में हमको ये पता चलता है कि मसूड़ों के अंदर के मसूड़ों के अंदर की कंडीशन क्या है, इसके अंदर कैसे कितना इन्फेक्शन है। उसके बाद में आपके जो मसूड़े के नीचे की जो दांत की हड्डी होती है उसकी क्या कंडीशन है। अगर उनको लगता है तो वो आपको स्केलिंग हो सकता सजेस्ट करें। स्केलिंग का मतलब ये होता है कि आपके मसूड़ों की और दांत की सफाई के लिए वो आपको सजेस्ट करें। अगर आपकी प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा है तो हो सकता है वो रूट प्लानिंग के लिए आपको सजेस्ट करें, और अगर आपकी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है तो वो देखेंगे और उसके बाद में हो सकता है वो आपको फ्लैप सर्जरी भी सजेस्ट कर सकते हैं। फ्लैप सर्जरी के बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। फ्लैप सर्जरी में मसूड़ों को खोलते हैं और खोलने के बाद उसको पूरा क्लीन करते हैं, और क्लीन करने के बाद में उनको आपको वो वापस से उन मसूड़ों को सूचर लगा दिया जाता है, टाँके लगा दिए जाते हैं और उनको फिर सेवन डेज़ तक हीलिंग करने के लिए रख दिया जाता है। फिर जब अच्छे से हीलिंग हो जाती है तो फिर उनको टाँकों को खोल लिया जाता है। तो ये कुछ प्रोफेशनल केयर थी, थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहता था इसलिए मैंने आपको इसके बारे में बताया। तो ये थी पूरी जानकारी। आ, कुछ होम केयर मैंने आपको बताई, कुछ जो होम रेमेडीज़ है वो मैंने आपको बताई, कुछ आप जो शॉप से लेके आप कुछ वो भी आप ले सकते हैं, और उसके साथ में कुछ मैंने आपको प्रोफेशनल केयर जो आप डॉक्टर के पास जाएंगे वो मैंने आपको बताया। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और अगर जैसे कि मैंने आपको बताया कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।